यू. आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी, पाठ नौ है चंद्रशेखर वेंकट रमन। आज हम चंद्रशेखर वेंकट रमन के बारे में पढ़ेंगे। भौतिक विज्ञान में रमन रमन प्रभाव के आविष्कारक चंद्रशेखर वेंकट रमन एशिया के प्रथम वैज्ञानिक थे जिन्होंने अपनी प्रतिभा के बल पर नोबेल पुरस्कार प्राप्त कर अपनी मातृभूमि भारत को गौरव गौरवान्वित किया। भारत को समस्त जीवन अर्पित करने वाले, विज्ञान को समस्त जीवन अर्पित करने वाले इस महान वैज्ञानिक का जन्म 7 नवंबर 1888 को तमिलनाडु राज्य के त्रिचन्नापल्ली नगर में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रशेखर अय्यर तथा माता का नाम पार्वती उम्मल था। इनके पिता एक माध्यमिक विद्यालय में शिक्षक थे। कुछ समय पश्चात वे विजिगापट्टम के हिंदू कॉलेज में भौतिक विज्ञान के प्राध्यापक नियुक्त हुए। अपने पुत्र की शिक्षा के संबंध में उन्होंने प्रारंभ से ही विशेष ध्यान दिया। ये हम चंद्रशेखर वेंकट रमन के बारे में पढ़ेंगे, जो मतलब जो हमारे पूरे एशिया एशिया जो महाद्वीप है, उसके ऐसे प्रथम साइंटिस्ट वैज्ञानिक थे जिन्होंने, जिन्हें फ़र्स्ट जिन्हें फ़र्स्ट नोबेल पुरस्कार मिला था। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तमिलनाडु के त्रिचन्नापल्ली में। ये ज़्यादातर जो है फिजिक्स से रिलेटेड ही ये नए नए इन्वेंशंस वगैरह या फिर जो है खोज करते थे। बारह बारह वर्ष की आयु में रमन ने दसवीं कक्षा की परीक्षा प्राप्त की। सन 1904 में ये प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास में उच्च शिक्षा के लिए प्रविष्ट हुए। बीएससी की परीक्षा में संपूर्ण विश्वविद्यालय रमन अकेले ऐसे छात्र थे जिन्हें प्रथम श्रेणी प्राप्त हुई। इन्हें विज्ञान में स्वर्ण पदक स्वर्ण पदक मतलब गोल्ड मेडल इन्हें मिला था। सन 1906 में इन्होंने एमएससी में भी प्रथम स्थान प्राप्त किया। भौतिक विज्ञान विषय में मद्रास विश्वविद्यालय में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने वाले रमन पहले छात्र थे। सन 1907 में इन्होंने दूसरे विषय में भी विशेष योग्यता के साथ एमए किया। गणित तथा भौतिक विज्ञान में इनकी विशेष रुचि थी। मतलब जो हमारे जो चंद्रशेखर वेंकट रमन थे, इनको मैथ्स और फिजिक्स में ज़्यादा ही इंटरेस्ट था। विद्यार्थी जीवन से ही ये शोध कार्य में व्यस्त रहते थे। शोध कार्य मतलब इन्वेंशंस करने में नए नए। विश्वविद्यालय में इस संबंध में पूरी सुविधा प्राप्त थी। इन्हीं दिनों इनका एक लंदन के फिलोसॉफिकल मैगजीन में प्रकाशित हुआ। इनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर सरकार की ओर से, ओर से इन्हें विदेश में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए छात्रवृत्ति छात्रवृत्ति हम स्कॉलरशिप स्कॉलरशिप को बोलते हैं। छात्रवृत्ति दी गई, किंतु इनके स्वास्थ्य ने इनका साथ नहीं दिया। फलस्वरूप रमन विदेश न जा सके। उन्होंने वित्त विभाग वित्त विभाग मतलब फाइनेंस, वित्त को हम फाइनेंस बोलते हैं।
की प्रतियोगिता परीक्षा में सर्व सर्वप्रथम स्थान प्राप्त किया। अतः वित्त विभाग में डिप्टी अकाउंटेंट जनरल के महत्वपूर्ण पद पर इनकी नियुक्ति हुई। इनका कार्य क्षेत्र कलकत्ता था। 19 वर्ष की अवस्था में श्री कृष्ण स्वामी अय्यर के सुपुत्री के साथ वेंकट रमन का विवाह हुआ। वित्त विभाग में कार्य करते हुए भी इनकी रुचि बराबर विज्ञान में बनी रही। एक दिन जब ये ट्राम से अपने दफ्तर जा रहे थे तो मार्ग में एक बोर्ड पर इनकी दृष्टि पड़ी, जिस पर लिखा था, Indian Association for the Cultivation of Science. शाम को अपने कार्यालय से लौटते समय रमन वहाँ गए। संस्था के मंत्री श्री अमृतलाल सरकार से इनकी भेंट हुई। रमन की प्रतिभा से प्रभावित होकर अमृतलाल सरकार ने इन्हें विज्ञान में शोध करने के लिए संस्था की ओर से पूरी सुविधाएँ देने का आश्वासन दिया। यहाँ रमन ने भी अपनी ओर से परिश्रम करने में कोई कसर न छोड़ी। अपने कार्यालय जाने से पहले और कार्यालय से लौटकर ये शोध कार्य में संलग्न रहते थे। मतलब संलग्न मतलब पूरी तरीके से ये उसको अपना समय देते थे। इनका विषय था प्रकाश के किरणों का प्रभाव पदार्थों पर क्या प्रभाव पड़ता है और पदार्थों की रचना के अनुसार प्रकाश की किरणें के प्रभाव में क्या अंतर पड़ता है। साथ ही इन्होंने वाद्य यंत्रों के शाब्दिक गुणों पर भी खोज खोज की। अपने प्रयोगों पर ज्यों ज्यों इन्हें सफलता मिलती गई, इनकी ख्याति को पंख लगते गए। मतलब ये जैसे इन्वेंशन करते थे फिजिक्स से रिलेटेड, तो इन्हें जब ये मतलब डिप्टी ऑफिसर मतलब वित्त विभाग में जब ये मतलब डिप्टी अकाउंटेंट जनरल के महत्वपूर्ण पद पर थे, तो जब ये मतलब जब घर लौटते वक्त इन्होंने एक Indian Association for the Cultivation of Science का एक बोर्ड देखा था, तो उनका ध्यान जो था वो वित्त विभाग में रहने के बावजूद भी उनका दिमाग कहाँ था, उनका दिमाग जो है साइंस की तरफ ही ज़्यादा अट्रैक्टिव था, मतलब उसके लिए ही वो ज़्यादा सोचते थे। तो उन्होंने वहाँ के मतलब वहाँ जो अमृतलाल सरकार थे उनसे बात की। फिर अमृतलाल जी ने उन्हें अपने ऑफिस में बुलाया, उन्हें शोध करने के लिए मतलब इन्वेंशंस करने के लिए पूरे सामान दिए, उनको पूरी छूट थी और उन्हें जैसे जैसे मतलब जैसे जैसे प्रोग्रेस मिलती गई उनको जो है आगे खोज करने के लिए नए नए आइडियाज़ मिलने लग गए। कलकत्ता विश्वविद्यालय के उप उपकुलपति श्री आशुतोष मुखर्जी ने भी इनकी सफलता से प्रभावित होकर रमन को कोलकाता विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य करने के लिए निमंत्रित किया। सन 1917 में सन 1917 में वेंकट रमन ने भौतिक विज्ञान में अध्यापन कार्य शुरू किया। सन 1919 में श्री अमृतलाल सरकार का देहावसान हो गया मतलब 1919 में अमृतलाल जो सरकार थे, उनका निधन हो गया मतलब वो मर गए। रमन ने उनके स्थान पर Indian Association for the Cultivation of Science के मंत्री पद का उत्तरदायित्व ग्रहण किया। अब तो ये अपना सारा समय शोध कार्य में लगाने लगे। ध्वनि व ध्वनि तरंगों, रंग तथा प्रकाश किरणों व हीरो पर पड़ने वाली किरणों पर उन्होंने शोध कार्य किया और सिद्ध किया कि विभिन्न पदार्थों के अणुओं में भिन्न भिन्न चुंबकीय शक्ति होती है। मैग्नेटिक मतलब चुंबकीय मतलब मैग्नेटिक। जब प्रकाश की किरणें उन पदार्थों के अणुओं से गुजरती है तो उसमें भिन्न भिन्न रंग दिखाई देते हैं। मतलब रमन का क्या, रमन जी जो हमारे जो चंद्रशेखर वेंकट रमन जी जो थे, उन्होंने बहुत सारे मतलब इन्वेंशन किए तो उन्होंने क्या बताया कि जब भी कोई प्रकाश मतलब जो कोई भी लाइट जब किसी भी चीज़ से गुजरती है तो क्या होता है उस मतलब किस, जिस चीज़ से वो गुजरती है उसमें एक मैग्नेटिक फ़ील्ड होता है, मैग्नेटिक पावर होता है तो जिसकी वजह से क्या होता है, वो अलग अलग रंगों से दिखाई देती है जब वो उसके आर पार जाती है। तो सन उन्नीस सौ उनतीस में विज्ञान सम्मेलन में भाग लेने के लिए वेंकट रमन इंग्लैंड गए। इन्होंने अपने शोध परिणाम विदेश वैज्ञानिकों के सामने प्रस्तुत किए। भारत लौटते समय इन्होंने इन्होंने आकाश के नीले रंग के विषय में अनुसंधान किया। इन्होंने सिद्ध किया कि समुद्र के पानी का रंग नीला होने तथा विभिन्न फूलों के रंगों के अलग अलग होने का यही कारण है कि उस पदार्थ के अणु प्रकाश की किरणों का परिक्षेपण किस प्रकार प्रकाश किरणों पर पड़ने वाले उस प्रभाव को ही रमन प्रभाव की संज्ञा दी गई है। रमन प्रभाव की सहायता से पदार्थों की आंतरिक रचना का भी पता लगाया जा सकता है। रमन प्रभाव क्या है? इन, इन्होंने मतलब रमन प्रभाव हम किसे बोलते हैं? इन्होंने क्या मतलब क्या दिया था कि जो नी, नीला आकाश होता है या फिर जो विभिन्न रंग के जो हमें फूल दिखाई देते हैं तो क्या होता है जब उसके ऊपर लाइट पड़ती है तो उसकी वजह से ही क्या होता है रिफ्लेक्शन की वजह से जो है हमें वो कलर दिखाई देता है। परिक्षेपण मतलब होता है इन्वेस्टिगेशन मतलब उन्होंने उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन किया कि जो ये कलर जो है हमें ऐसे क्यों दिखाई देते हैं, आकाश जो हमें नीला क्यों दिखाई देता है या फिर जो फूल जो है हमें क्यों नीले दिखाई देते हैं। इन खोजों से रमन की गणना विश्व के श्रेष्ठ वैज्ञानिकों में की जाने लगी। वैज्ञानिक जगत इनकी प्रतिभा का लोहा मानने लगे। इनको सन 1928 में मैट्यूसी पदक प्रदान किया गया। सन उन्नीस सौ उनतीस में भारत की अंग्रेज़ी सरकार ने इन्हें सर की उपाधि देकर सम्मानित किया। एक वर्ष बाद 1930 में रमन प्रभाव के लिए इन्हें संसार का सर्वाधिक सम्मानित नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ।
सन 1934 में इन्होंने बेंगलोर में ही इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ़ साइंस की स्थापना की और इसकी सहायता से अपना शोध कार्य जारी रखा। बाद में सन 1948 में इन्होंने बेंगलोर में रमन रिसर्च सेंटर स्थापित किया तथा जीवन के अंत तक वहां काम करते रहे। इसी वर्ष ये भारत के प्रथम राष्ट्रीय प्रोफेसर नियुक्त हुए। सन उन्नीस सौ इक्यावन में अमेरिका के फिलाडेल्फिया इंस्टीट्यूट द्वारा रमन को फ्रैंकलिन पदक दिया गया। सन उन्नीस सौ चौवन में ये भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से विभूषित किए गए। विभूषित मतलब सम्मानित किए गए। रूस ने भी रमन जैसे महान वैज्ञानिक की प्रतिभा को सराहा। तथा सन उन्नीस सौ सत्तावन में इन्हें लेनिन पुरस्कार से गौरवान गौरवान्वित किया। इस प्रकार दीर्घावधि तक विज्ञान की सेवा में समर्पित यह प्रतिभावान वैज्ञानिक सन 1970 में परलोकवासी हुए, मतलब उनका निधन हो गया। ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। अब हम इससे रिलेटेड बुक एक्सरसाइज और Worksheet करेंगे। फर्स्ट है हमारा शब्दार्थ, गौरवान्वित, गौरव से युक्त, उत्तीर्ण, पास, स्वर्ण पदक, सोने का तमगा, व्यस्त, काम में लगे रहना, छात्रवृत्ति, वजीफा, स्कॉलरशिप, आश्वासन, दिलासा देना, शोध कार्य, खोज का काम करना, दीर्घावधि, लंबी अवधि। नेक्स्ट है आपने क्या सीखा। पहला है सही उत्तर पर सही का निशान लगाए। चंद्रशेखर वेंकटरमन की माता का क्या नाम था? तो पार्वती उम्मल। बीएससी की परीक्षा रमन ने कहाँ से उत्तीर्ण की थी? प्रेसिडेंसी कॉलेज से। वेंकट रमन ने भौतिक विज्ञान में अध्यापन कार्य कब से शुरू किया? तो सन 1917 में। विज्ञान सम्मेलन में भाग लेने के लिए चंद्रशेखर वेंकट रमन कहाँ गए थे? तो इंग्लैंड। नेक्स्ट रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रमन के पिता का नाम चंद्रशेखर अय्यर था। विभिन्न पदार्थों के अणुओं में भिन्न भिन्न चुंबकीय शक्ति होती है। भारत की अंग्रेजी सरकार ने रमन को सर की उपाधि देकर सम्मानित किया। सन उन्नीस सौ अड़तालीस में रमन ने बेंगलोर में ही इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस स्थापित किया। चंद्रशेखर वेंकट रमन सन 1970 में परलोकवासी हुए। नेक्स्ट है, सही मिलान कीजिए। मैट्यूसी पदक कब मिला था रमन जी को? तो 1928 में। फ्रैंकलिन पदक उन्नीस सौ इक्यावन, भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन, लेनिन पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तावन, नोबेल पुरस्कार 1930 और सर की उपाधि उन्नीस सौ उनतीस में। नेक्स्ट है भाषा ज्ञान। दिए गए शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाइए। भाववाचक संज्ञा बनाना है। भावुक का भावुकता, राष्ट्र का राष्ट्रता, लघु का विश्वसनीय, इन सब का आप खुद बनाओगे। नेक्स्ट है दिए गए वाक्यांशों के लिए एक शब्द आविष्कार करने वाला आविष्कारक, गौरव से युक्त, गौरवान्वित, गौरवान्वित, दो आप खुद करोगे। नेक्स्ट दिए गए शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। आपको इन सब शब्दों का अपने वाक्य में प्रयोग करना है। वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन एशिया के प्रथम वैज्ञानिक थे।
ये हो गया। बाकी जो है आप खुद करोगे। अब हम इससे रिलेटेड Worksheet करेंगे। ये हमारी होम Worksheet 50 है। डे 22 दिसंबर 2020 है। डे हमारा ट्यूसडे है। पार्ट नौ जैसे चंद्रशेखर वेंकट रमन करा है, उसी से रिलेटेड हमारी Worksheet है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चंद्रशेखर वेंकट रमन का जन्म कब और कहाँ हुआ था? चंद्रशेखर वेंकट रमन का जन्म 7 नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को तमिलनाडु राज्य के तिरुचिरापल्ली नगर में हुआ था। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए रमन को सरकार की ओर से क्या सुविधा दी गई? गणित तथा भौतिक विज्ञान में इनकी विशेष रुचि थी। विद्यार्थी जीवन से ही ये शोध कार्य में व्यस्त रहते थे। विश्वविद्यालय में इन्हें इस संबंध में पूरी सुविधा प्राप्त थी। इनका एक लेख लंदन की फिलोसॉफिकल मैगजीन में प्रकाशित हुआ था। इनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर सरकार की ओर से इन्हें विदेश में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए छात्रवृत्ति दी गई थी। नेक्स्ट पेज पे चलेंगे हम। वित्त विभाग में रमन को किस पद पर नियुक्त किया गया? वित्त विभाग में रमन को डिप्टी अकाउंटेंट जनरल के महत्वपूर्ण पद पर नियुक्ति हुई। इनका कार्यक्षेत्र कलकत्ता था। Indian Association for the Cultivation of Science में रमन की खोज का क्या विषय था? तो इनका विषय था प्रकाश की किरणों का पदार्थों पर क्या प्रभाव पड़ता है और पदार्थों की रचना के अनुसार प्रकाश की किरणों के प्रभाव में क्या अंतर पड़ता है। साथ ही इन्होंने वाद्य यंत्रों के शाब्दिक गुणों पर भी खोज की थी। आशुतोष मुखर्जी कौन थे? उन्होंने रमन को किस लिए निमंत्रित किया? आशुतोष मुखर्जी कलकत्ता विश्वविद्यालय के उप कुलपति थे। इन्होंने रमन की सफलता से प्रभावित होकर रमन को कलकत्ता विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य करने के लिए निमंत्रित किया। रमन प्रभाव के विषय में आप क्या जानते हैं? इंग्लैंड से भारत लौटते समय उन्होंने आकाश के नीले रंग के विषय में अनुसंधान किया। उन्होंने सिद्ध किया कि समुद्र के पानी का रंग नीला होने तथा विभिन्न फूलों के रंगों के अलग अलग होने का कारण यही है कि उस पदार्थ के अणु प्रकाश की किरणों का परिक्षेपण किस प्रकार करते हैं। प्रकाश किरणों पर पड़ने वाले उस प्रभाव को ही रमन प्रभाव की संज्ञा दी गई है। रमन प्रभाव की सहायता से पदार्थों की आंतरिक रचना का भी पता लगाया जा सकता है। नेक्स्ट है, विज्ञान की सेवाओं के लिए रमन को किस किससे सम्मानित किया गया? रमन को सन उन्नीस सौ इक्यावन में अमेरिका की फिलाडेल्फिया इंस्टीट्यूट द्वारा रमन को फ्रैंकलिन पदक दिया गया। सन उन्नीस सौ चौवन में ये भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से विभूषित किए गए। रूस ने भी इन्हें रमन जैसे महान वैज्ञानिकों की प्रतिभा को सराहा तथा उन्नीस सौ सत्तावन में इन्हें लेनिन पुरस्कार से गौरवान्वित किया। ये हमारी होमवर्क शीट यहीं कंप्लीट होती है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.